असलाम अलेकूम वियोर्स आप देख रहे हैं उर्दू एष्टी वियोर्स ये हैं दुनिया के चंद अजीबो गरीब दरख जो आपको वाके ही सोचने पर मजबूर कर देंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं वियोर्स अजीबो गरीब और यूनीक शक्लो सूरत का मालिक ये दरख स्कौटरा जिजीरे में पाया जाता है जिसका नाम है स्कौटरा ड्रेगन ट्री इस दरख की सबसे ज़्यादा खास बात इसकी च्छत्री जैसी लुक है इसका नाम राल के दरख से अक्स किया गया है क्य क्योंकि इसे ड्रेगन बलड का नाम दिया जाता है इस दरख की गहर मामुली शेप इसे खुशक और नामवाफिक हालात में ज्यादा ज्यादा बचाओ फराहम करती है इसका बड़ा पहला हुआ ताज जो कि इसकी इन्फरादी खसूसियत है ये दरख हजारों साल तक जिन् अस्टेयलिया के एककसपेट डरबी में मौजूद है इसे प्रिजन ट्री यानि एक हमालाती दरख का नाम इस इसके तने के अंदर एक चोटा सा अपार्टमेंट मौजूद है जो किसी कैद खाने की तरह इस अपार्टमेंट में आट से दस लोग बासानी समा सकते हैं कहा जाता है कि 1890 की दहाई में इस दरहत के कैद खाने के अंदर चंद ऐसे देसी यानि मुल्की कैदियों को रखा गया जिने सजाय मौत का सामना था इस प्रिजन ट्री को तकरीब कारी से बचाने के बाद के सालों में इसके गेद एक मजबूत बार्ट भी नस्ब की गई ये सेंक्रो साल पुराना दरख अब भी डर्बी में मौजूद है वियोर्ज ये है दुनिया का एक अनोखा मगर अखलोता हाइप्रेन नामी दरख्त जो के अमरीका की सबसे बड़ी रियास्त कैलिफोनिया के एक छोटे से जंगल रैडवूड नैशनल एंड स्टेट पार्क्स में मौजूद है इस दरख्त की सबसे ज़्यादा खास बात ये है कि ये दुनिया का सबसे लंबा मगर जिन्दा दरख्त है इसकी लंबाई गयर ममूली तोर पर 115 मीटर यानी 380 फीट है इस दरख्त को साल 2006 में द्रियाफ्त किया गया इसकी उमर लगबग 600 साल है इसकी लंबाई बड़े बड़े सकाई स्कैपर से भी ज्यादा है कुछ माहिरीन के मताबिक इसकी उमर 800 साल से भी ज्यादा है ब्योर्स के आपने कभी जाला नुमा दरख्त देखा है ये दरसल एक बरकित का दरख्त है जो चाइना के कस्बे गौांची में पाया जाता है वैसे तो आपने आज तक बेशमार दरख्त देखे होंगे और सब की जड़े जमीन के अंदर ही होंगी मगर इस दरख्त की खासपाज ये है कि इसकी जड़े जमीन के अंदर नहीं बलके बाहर है मगर फिर भी ये दरख्त अपनी जगा काइम और दाइम है दरसल ये दरख्त एक दिवार में उगा था जिसके बाद वो दिवार तो तोड़ दी गई मगर इस दरख्त की जड़े बाहर ही रह गई जड़े बाहर रहने के बावजूद इसकी अवजाईश होती रही जो वाकिय ही में कमाल की बात है इस दरख्त को देखने भी बेशमारत सया आते जाते रहते हैं वियर जी एक सबसे ज़्यादा मुनफरिद और अनोख़ दरख्त जिसका नाम है डिवी डिवी ट्री इसे लिवी डिवी आ कोरियरा का नाम भी दिया जाता है कुछ लोग इसे बड़ी ज़ाडी का नाम देते हैं ये ज़ाडी दरख्त क्रैबियन, मेकसीको, सेंटरल अमरिका और साउथ अमरिका में पाय जाता है इसे पहली नजर देखने पर यू लगता है जैसे तेज हवाओं और तुफानों ने इसका रुख मोर दिया है इसकी लंबाई आम तोर पर 20 मीडर सक जाती है मगर ये इससे भी ज्यादा लंबा हो सकता है मगर बसलसल चलने वाली हवाओं की वज़ा से ये एक साइड को जुब जाता है इसकी मदद से बहुत सारी अद्विया तियार की जाती है कुछ मुमालिक में इसे खुबसूर्ती बढ़ाने के लिए भी लगाया जाता है व्योर्स बहरीन के वस्ती सहरा में पाया जाने वाला ये पस्त का द्रख्त भी अपने आप में एक अनोखा द्रख्त है इस द्रख्त की उमर तकरीबन 400 ये 500 साल है ये एक बड़े सहरा और बियाबान में उगने वाला एक अजूबा है इस किते में पाये जाने वारा ये अकलोता सरसबस हयात जिसकी जड़े लंबी लंबी है ये पोदा गालबन जमीन से पानी हासल करने का भी एक बड़ा सोस है यहां के मुकामी लोगों का ऐसा अकीदा भी रखते हैं कि ये बिलकुल उसी जगा पर है जहां जन्नत का बाग था आज की वीडियो बस यहीं तक थी उमीद है आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें अपने राय का इज़ार कॉमेंट सेक्शन में करते रहें थाइंक यू फर वाचिंग इस वीडियो अलाहाफि जुज एक मेंस करें आई होगी करें यू सेक्शन मेंट करें